हालो फ्रेंड वेलकूम तो माई चैनल आज हमें एक थियोरम डिस्ट्स करने जा रहे हैं जो इस तरह से है एक्स्टिरियर एंगल प्रोपर्टी फोर ए सैकलिक क्वाडिलेटरल की फोर्म में है ठीक है और यह थियोरम इस तरह से है इस एक्स्टिरियर एंगल इस एक्स्टिरियर एंगल तो देखे हमने एक सैकलिक क्वाडिलेटरल बनाया है पहले कमपास से हमने एक सर्कल बनाया है A, B, C, D, एक cyclic बनाया है, फिर इसमें A, B को आगे बढ़ा दिया है, produce कर दिया है, ठीक है, और given में लिख दिया है, a cyclic quadrilateral A, B, C, D, whose side A, B is produced to E, E तक सब बढ़ाये गाया है, हमें प्रूव करना है, to prove C, B, E, जो exterior angle है, equal है ये ADC, यानि इस exterior angle, ये जो exterior angle C, B, E है, वो opposite angle, ADC के equal है, ठीक है, तो चलिए, अब हम प्रूव में कर लेते हैं, C, B, E, प्लस A, B, C, ये एक linear pair बना रहे हैं, तो हमने लिख दिया, C, B, E, प्लस A, B, C, equal to 180 degree, bilinear pair लिख दिया है, और equation first reason मान लिख दिया है, ठीक है, अब secondly हम क्या देखते हैं, कि A, B, C, और ADC, एक cyclic quadrilateral के opposite angle हैं, तो हमने लिख दिया, ADC, ADC, और ABC का sum लिख दिया हमने 180 degree, और हिहां रिजन लिख दिया, sum of opposite angles of a cyclic quadrilateral is 180 degree, right, from equation first and second, तो हम देखते हैं, दो निख value 180 के equal है, तो हमने इसको आमने सामने रख दिया है, opposite रख दिया है, तो C, B, E, प्लस ABC equal आ गया, ADC plus ABC के, अब यहां देख रहे हैं, दो angle same मिल रहे हैं, तो हम इनको काट देंगे, ठीक है, तो C, B, E, angle up की value आ गई, एंगल ADC के equal, ठीक है, तो इस तरह से प्रूब हो गया है, यह हमारा, तो अब देखे, अगर हम इसको चेक करना चाहें, तो देखे, हम D से चेक कर सकते हैं, हमारे पास यह D है, प्रोटेक्टर है, तो देखे, हम चेक करते हैं, कि angle C, B, E की value क्या है, तो हम देख रहे हैं, C, B, E की value हम देख रहे हैं, 100, 1 degree, यानि यह 101 degree है, और ADC की value देखें, तो देखे, ADC की value भी, 100 ही होगा हमारा, तो 101 degree ही आई है, ठीक है, तो यह हम इसको इस तरह से भी चेक कर सकते हैं, ठीक है, स्ट्वेंट, ओके,